नमस्कार बहुत स्वागत है आपका स्पेशल रिपोर्ट में मैं हो रिनू नेतन्याहों को इरान से एक बहुत बड़ा जटका लगा है इरान में रहने वाले यहूदी अब इसराइल से लड़ने को तयार हैं दुनिया में बहुत कम लोग जानते होंगे कि इसराइल के बाद पश्चिमेशया में यहूदियों की सबसे बड़ी आबादी इरान में रहती है और यहां एक यहूदी सांसत भी है अब इरान की सी यहूदी सांसत ने इसराइल के प्रधान मंतरी नेतन्याहों को धमकी दी है और कहा है कि अगर इरान पर हमला करने की कोशिश की तो इसराइ इसराइल को मिचा देगा इरान का यहूदी लड़ा का 1 अक्टूबर 2024 को 2000 बलिस्टिक मिसाइलों से हमला करने वाला इरान क्या इसराइल पर फिर भैंकर हमले करने जा रहा है ऐसे दावे क्यों किया जा रहे हैं कि इरान के सवर्थन में यहूदियों का एक वर्ग इसराइल का वजूद मिटानी की तैयारी में जूट गया है क्या वाकई एरान के सुप्रेम लिडर अली खामनेई के पास यहूदी ब्रिगेड है जो इसराइल का वजूद मिटा सकती है ये दावे और कयास इसलिए लगाए जा रहे हैं क्योंकि एरान में एक यहूदी सांसद ने ऐसा बयान दिया है जिसने प्रधान मंतरी नेतनियाहू के साथ साथ रक्षा मंतरी योग गैलन्ट और इसराइल के टॉप कमांडों के होश उड़ा दिये हैं इरान के इस एहूदी सांसद का नाम हुमायू सामेह या नजफाबादी है जिसने प्रेस ट्रीवी पर बहुत बड़ा दावा कर दिया है खाम नहीं कि यहूदी ब्रिगेड नेतनियाहू से लेगी बदला एरान में एक यहुदी सांसद हिमायू सामेह या नजभाबादी ने इसराइली प्रधानमंत्री वे नियामिन नेतनियाहू को धमकी देते हुए एक अक्टूवर को मिसाइल हमले के जबाब में अगर अश्रिया देश एरान पर इसराइल हमला करता है तो ये नेतनियाहू सरकार के मुर्खता थाबित करने वाला ख़दम साबित होगा यहुदी सांसद हुमाईू ने नेतनियाहु सरकार को चेताउनी देते हुए प्रेस टीवी पर कहा है कि इसराइल को एक बार फिर से एरान नया हमला करके चौका सकता है हुमाईू नस्वाबादी ने यहां तक दावा किया है कि इसराइल के वज़े से पूरे पश्रिम एशिया में चौतर फा युद्ध शुरू हो सकता है इस वकर इसराइल को दो तरफ से चौनोती मिल रहे हैं एक तरफ से हिजबुल्ह लगातार नौर्थ इसराइल में हमला कर रहा है और दूसरी तरफ इरान इसराइल पर एक बड़े हमले की तैयारी कर रहा है समझा यही जारा है कि वो हमला एक अक्तोबर से बहुत ही ज्यादा बयानक होगा कई लोगों के दिमाग में सवाल कौन रहा होगा कि एरान में यहुदी कहां से आ गए हैं और यहुदियों के कटतर दुश्मन माने जाने वाले एरान का साथ यहुदी क्यों देंगी हम आपको एक चौकाने वाला आंकडा दिखाते हैं जो साबित करता है कि एरान में मौजूद यहुदी पूरी तरह से एरान के सुप्रेमिलिटर अली खामनई के वफादार हैं वो जितनी मौभबत अली खामनई से करते हैं उससे कहीं जादा नफरत इरान के यहुदी नेतनियाहू और इसराईल से करते हैं जरा देखिए इस वक्त इरान में कितने यहुदी रह रहे हैं साल 2022 में जारी हुए आकड़ों के मताविक अरान में इस वक्त 9200 से ज़ादा यहुदी रहते हैं पश्रोमी यशिया में इसराईल के बाद सबसे ज़ादा यहुदी अिरान में ही रहते हैं 1948 तक एरान में एक लाक यहुदी रहा करते थे लिकिन बदले हालातों की वज़ से अब एरान में 9200 यहुदी बचे हैं एरान में रहने वाले यहुदीयों को एरान का वफ़ादार माना चाता है इसलिए इरान के यहुदी सांसद हुमाईू सामेह याह नजफाबादी दावा कर रहे ही कि इरान को इसराइल नहीं हरा पाएगा इरान का खुरम चैलेंज जी हाँ इरान की चौति पेड़ी के खुरम शेहर मिसाइल के आने के बाद से ही इरान का कॉण्फिढंस हाई है इरान की हाइपरसोनिक मिसाइल की ताकत मी भी जोड़ है जिसके आगे कभी-कभी आईर्ट डोम भी नाकाम हो जाता है खामनेई का खुर्म चैलेंज इरान को हराने वाला पैदा नहीं हुआ एक अक्टूबर को इसराइल पर मिसालों की बारिश करने वाले खामनेई भी अब आर पार की जंग करने को आमादा हो चुके हैं मिडलिस्ट के दावों के मताबिक इरान को लग रहा है कि अगर इसराइल पर जल्दी ही दोबारा अचेक नहीं किया तो इसराइल इरानी सेना के टॉप कमांडर और नेताओं को भी उसी तरह से टारगेट किलिक कर सकता है जैसे हमास और हिजबुला के धाकड नेताओं और कमांडरो को मारा गया है इसलिए एरान ने अपनी मिजाईल टाकत के दम पर इसराइल पर भायंकर हमले की तैयारी पूरी कर ली है खास तोर से हाइपर सोनिक मिसाइलों से इरान इसराइल पर कभी भी दोबारा हमला कर सकता है अब आप जरा ये जान लिजे खामने इसराइलों से ही इसराइल पर हमला करने पर क्यों उतारू है इरान का जरा ये वीडियो देखिए इस वीडियो के बारे में इरान का दावा है कि ये सुरंग बंकर जमीन से 500 मीटर की गहराई में एक पहाड़ी के नीचे मौझूद है इस सुरंग बंकर में इरान के F-4 फैंटम जेट से लेकर क्रूज, बलिस्टिक और हाईपरसोनिक मिसाईलों को साफ देखा जा सकता है इस वीडियो में ये भी दिखाया गया है कि इरान की मिसाईलें जबरदस्त हमला करने जा रही हैं इरान की ये मिसाईलें हर तरफ से लाँच हो रही है Center for Static and International Studies यानी CSIS में मिसाईल Threat Project की 2021 की रिपोर्ट के मताविक इरान के पास हजारों बलिस्टिक और क्रूज मिसाईलें हैं जिनकी रेंज अलग अलग है इसी साल अप्रैल 2024 में इसराइल पर किये गए इरान के पहले हमले के बाद इरानी नियूज आउटलिट ISNA और दे इरान प्रेमियर के जरिये इरान की मिसाईल श्रमता के बारे में जानकारी दी थी जिसमें इरान के ऐसी नौ मिसाईलों को दिखाया गया था जो इसराइल को पूरी तरह से तबाह कर सकती हैं और इरान ने ऐसा करके भी दिखा दिया है हम आपको बता दियें कि अमेरिकी वाई उसेना के जरनल केनेथ मेकेंजी ने दो हजारतेईस में कॉवर्णिस को बताया था कि इरान के पास तीन हजाद से ज़ादा बलिस्टिक मिसाईले हैं ये रिपोर्ट ढ़ाई साल पहले की है अब तो और भी ज़ादा बलिस्टिक मिसाईले इरान के पास हो सकती हैं कुछ रिपोर्ट में तो यहां तक दावा किया गया है कि इरान के पास दो लाग से ज़ादा मिसाईले हैं जो इसराईल को आसानी से तबाह कर सकती हैं इरान की सबसे नई मिसाइलों में मीडियम रिंज की बलिस्टिक मिसाइल खुरम शहर ने इसराइल के होश उड़ा दिये हैं इरान के खुरम शहर के नाम पर बनी खुरम शहर मिसाइल के रिंज 2000 किलो मिटर है खुरम शहर मिसाइल की स्पीड 9878 किलो मिटर प्रती घंटे से 19756 किलो मिटर प्रती घंटे के बीच है जो इसराइल पर बहुत भारी सावित हो सकती है वहें शहाब 3 मिसाइल की रेंज 1300 किलो मिटर है जो 8640 किलो मिटर की रफतार से हमला करती है जबके शाहब चार की रेंज 2,000 किलोमीटर जो दोनी से तीन गुना रफ़तार से हमला करती है इमाद की रेंज 1,700 किलोमीटर है इसकी स्पीड का खुलासा नहीं किया गया है जबकि एरान के हाइपोसोनिक मिसाइल फता मिसाइल के अधिक्तम स्पीड 16,000 किलो मिटर प्रती घंटे होती है ये मिसाइल हाइपोसोनिक गती से उडान भरती है फता मिसाइल साउंट की चाल से पांच गुना तेज रफतार से उडान भरती है इसके अलावा इरान की इमाद और गदर मिसाइल ने इसराइल पर पहले चरण का हमला करके इसराइल को चौका दिया था वही इरान के खाइबर शेकर ने इसराइल के तीन सेन्य अड़ो को एक अक्टूबर के दिन जबरदस्त नुकसान पहुँचाया था वही इरान के हज कासिम मिसाइल भी इसराइल के ताबूत में आखरी किल ठोक सकती है हज कासिम की रेंज 1400 किलो मिटर है इरान के मिसाइल हमले के भीसर खत्रे को देखते हुए अमेरिका और इसराइल ने युद धस्तर पर रणनीती तयार की है सूतरों के मुताबिक अमेरिका और इसराइल में एक सीक्रेट डील हुई है जिसके तहट इसराइल फ्रंट पर रहकर इरान के अंदर हमले करेगा और अमेरिका इरान के अंदर ग्रिह युद्ध की आग भड़काएगा अमेरिका और इसराईल ने मिलकर इरान के खिलाफ इस टू फ्रंट वार की तयारी पूरी कर ली है 10 अक्टूबर को देर राते इसराइली सेक्योरेटी कैबिनेट की बैचक हुई इस सेक्योरेटी कैबिनेट की बैचक में इरान पर हमलों के मुद्दों पर वोटिंग हुई पूरी कैबिनेट ने इरान पर हमले का समर्थन किया है इस बैठक को एरान पर हमलों से पहले अंतिम बैठक कहा जा रहा है संकेत साफ है कि इसराइल के प्लैन में अब कोई बदलाव नहीं होने वाला है इसराइल के रक्षा मंत्री यौग गैलेंट ने सबसे विनाशक संकेत दिये हैं गैलेंट ने कहा है कि स्वर्गे के दौर खुल चुके हैं सही समया चुका है इस बैयान का मतलब माना जा रहा है कि इसराइल इरान के परमालों सेयंतरों पर हमले करने वाला है इसराइल ने ऐलान कर दिया है कि प्रॉक्स एरान के हाथ पैर हैं अब इन्हें काटने के बज़ाए इनका सिर्क चलने का वक्त आ चुका है इसराइल के लिए सबसे बड़ा खत्रा है इरान क्योंकि इरान की वज़े से ही इसराइल को साथ फरंट पर जंग लड़नी पड़ रही है इसराइल को लिबनान, गाजा पर्टी, इराक, वेस्ट बेंक, सीरिया, यमन और इरान से जंग लड़नी पड़ रही है इन सब का शक्ती किंदर तहरान है और अगर तहरान को खत्म कर दिया गया तो इसराइल के इन दुश्मनों की ताकत अपने आप खत्म हो जाएगी अब देखना होगा इरान इसराइल पर पहले बड़ा हमला करता है या फिर इसराइल इरान का वही हाल करेगा जो गाजा और लिबनान का इस वक्त हो रहा है इसराइल ने लेबनान के बार जब में बहुत बड़ा हमला किया इडियाफ की एर स्ट्रैक में कई बहु मनजराय मारते जमी दोस हो गई तो बहुत दक्षणी लेबनान के नकौरा में भीषण लड़ाई चारी है दक्षणी लेबनान में तनात सयुक्त रास्ट की शांती सेना के हेड़कौर्डर पर भी हमला हुआ और यहां तनात एक जवान को भी कोली लगी वार जोन की तरह ही डरावना अपडेट इरान से आ एक अक्तूबर को इरान ने जहां टार्गेट सेट किये थे वही पर दो सो मिसाइले की रिंग, फटी और इसराइल धुआ धुआ हो गया लेकिन अब खामनेई के और पर मिसाइलें जिस लोकेशन पर हमला करेंगी इसकी कोई गैरंटी नहीं है क्योंकि बटन दबने के बाद इन्ही मिसाइलों को इसराइल कंट्रोल में लेकर टार्गेट सेट कर सकता है ये तो बिल्कुल ताज्जुब की बात है लेकिन याद करिए कि कैसे बेरूत में हिजबुल्ला लड़ाकों के पेजर फटने लगे थे कैसे उनके वाकेटॉकी बम बन गए थे इसराइल इरान को भी उसी तरह दहला सकता है इसकी रिहलसल हो गई है इसराइल, हमास और हिजबुल्ला के बाद तीसरे नमबर पर तहरान का दहलाना तै है इसराइल से दुश्मनी कितनी भारी पड़ती है ये गाजा की इन तस्वीरों से समझी है यहाँ पर एर स्ट्राइक हुई है ये आप देख सकते हैं अभी लोग जो जखमी होए हैं उनको निकाला जा रहा है एक रिस्क्यू उपरेशन चलाया जा रहा है लगातार इसराइल की तरफ से हमले किये जाना है तो फिलाल ये जो आप इरिद गित देख रहे हैं ये रिलीफ इंड रिस्क्यू उपरेशन की टीमें हैं जो यहाँ पर अभी पहुंची है अभी ये कैपना मुश्किल है कि अंदर क्या हुआ है लेकिन यहाँ से ये है ग्राउंड जीरो की रिपोर्ट शुकरवार रात से उठा जबालिया में बारूदी जलजला अब जाकर शान्त हुआ लेकिन इसकी चपेट में आकर 22 लोग बेमौत मारे गए नब्बे की जिंदगी दाओं पर लगी है इसराइल इसी तरह वेस्ट बैंक में हमास को बेहरहमी से फीट रहा है लेकिन रापा म कासिम ब्रिगेट जोरदार पलटवार करने लगी है कासिम ब्रिगेट ने इसराइल के दो टैंक और बुल्डोजर के चीतलो उड़ा दिये हैं अलगी हमास और हिजबुला दोनों को तहरान से आई अलर्ट ने सन कर दिया है एरान में 11 अक्तूबर को कुछ ऐसा हुआ जिससे एरान के मिसाईल लॉंच तो होगी लेकिन भटेगी वहाँ जहां नेतन याहू चाहेंगे इस बुल्ला के रॉकेट उड़ेंगे लेकिन भटेंगे वहाँ जहां इसराइल के आर्मी तै करेगी हमास और हूती के हत्यारों का यही हाल होने वाला है इसराइल के दुश्मन अब अपने ही हत्यारों से जलेंगे नेतन याहू ने साइबर युद्ध शुरू कर दिया है इसराइल हाइटेक लड़ाई से सभी दुश्मनों का सफाया करने जा रहा है पहले गज़ा फिर बेरूद और अब तहराइन का नमबर इसराइल के टार्गेट सेट है टाइमिंग फिक्स है तबाही का लेवल भी लॉक है एक एकर दुश्मनों का सफाया शेहरों की बरबादी दुश्मन ग्रुप की पूरी लीडर्शिप का खादमा नेतर्याहू ने हमास और हिजबुल्ला को जिस तरह खुचला है उससे भी खौपनाक अंजाम इरान को भुगतना पड़ सकता है इसका ट्रेलर 11 अक्तूबर को इसराइल ने दिखा दिया है शनिवार को इरान की वार लाइफ लाइन हैक कर दी गई थी इसराइल ने ऐसा कुछ किया जिससे तहरान में कोहराम मच गया आधी रात को इसराइल वार रूम ने ये मैसिच सोशल मीडिया पर पोस्ट कर तहरान को थ्रेट से अलर्ट भी कर दिया है इरान में साइबर अटैक हुआ इस अटैक के माइने क्या है क्या इरान में सब कुछ इसराइल कंट्रोल कर सकता है डीटेल डरावनी है इसराइल के दुश्मनों के लिए भैयान है जानेंगे नेतन याहू का मोस्ट पॉफुल वार ब्लैन दोसों मिसाइल हमलों के बाद का पूरा ब्लूप्रेंट मगर वार जोन का ये विद्वनसक द्रिश्चे देखने चलिए हाइफा, गैलीली और लेबनान वाडर पर इसराइल की जमीन जल रही है देख सकते हैं तस्वीरों में की जो यहाँ पर मिसाइल गई है, उसकी वज़्चे यह सोलर सिस्टम है पानी गरम करने के लिए, बिसिकली यह सोलर सिस्टम है वो पूरी उसके काँच जो है तूट गए है, बिखर गए है, देखिए काँच की टुकड़े आपको दिखाई दे रहे है ये सोलर सिस्टम पूरी तरसे नस्ट हो गया है हिजबुल्ला ने हाइपा को बेहसाब रॉकेट से चलनी कर दिया है रॉकेट स्ट्राइक देर रात में शुरू हुई और भोर तक इसराइल को धुलसाती रही जब हाइपा में रॉकेट फट रहे थे तब बेरूद में भी बारूदी धमाके से धर्ती धर्रा रही थी बेरूद के आजमान में काला धुआ 12 अक्तूबर की सुबा तक उखता रहा इसराइल ने अन्दादू हमले के साथ लिबनान में हिजबुल्ला को 22 शेरों में डेथ वारेंट का इस्तिहार चापा है यह जो आप इरिद गरिद देख रहे हैं यह हर तरफ से तबाही है मैं दूसरे साइट से आपको दिखाने के कोश्च करूँगा यह आप देख सकते हैं यहां की गाडियां किस तरिके से बरबाद हुई है क्यूंकि यहां पर लगातार इसराइल की तरफ से सिट्राइक्स की जा रही है और यहां पर इसराइल को लगा था कि हiesबुल्ला के कमांडर इस एरिया में है और जहां पे भी उनको कोई information मिलती है वो उन्ही इलाकों को बरबाद कर देते हैं और ये आप देख सकते हैं कि ये बिलकुल बड़े पैमाने पे यहां तबाही हुई है जहां पे भी आप नजर दोड़ाएंगे वहां पे तबाही दिख रही है तबाही के मनजर News 18 नेटवर्क पे आप देख सकते हैं इसराइल ने लिबनान के एताल शाफ, रामिया और हनीन जैसे बाईस इलाके इस बुल्ला लड़ाकों को खाली करने के आदेश दिये हैं आईडियफ ने बाईस इलाके खाली कर अलवली सागर की तरफ भाग जाने का फरमान सुनाया है दक्षणी लिबनान में इसराइल ने तूफानी हमले शुरू कर दिये हैं इसराइल ने लिबनान के माईसरा केसरवेन पर भीशन हमले किये हैं दक्षिल लिबनान के बारजा में भी IDF ने जंगी जेट से बेहसाब बंबरसा है उधर बेरूत में भी इसराइल बारूत की मातरा कम नहीं पढ़ने दे रहा है इस बीद बेरूत में मारे गए हजबुला के टॉप कमांडर्स और इरान के कमांडर के शबु के शिनाख भी हो गई है इरान की इसलामिक रेवलूशन गार्ड्स कॉप्स के टॉप कमांडर अबास निल फुरुशान की डेड़ बाडी भी मिल गई है IRGC कमांडर अब्बास की मौत नसर अल्ला पर हुए हमले में हुई थी कितनी तबाही हुई है यहाँ पर मैं यहाँ से दिखाने की कोशिश करूँगा आपको कि यहाँ पर रॉकेट गिरे हैं और रॉकेट की वज़ा से आप देख सकते हैं बिल्डिंग्स में यहाँ पर क्यात तबाही हुई है सब कुछ बिखरा पड़ा है और कई लोगों की मौत हुई है इस हमले में और लगातार इसराइल की तरफ से रॉकेट दागे जा रहे हैं और हिजबुल्ला की तरफ से भी अटाक किये जा रहे हैं बेरूत में भीशन मंबारी हो रही है और इस बीच एक बार फिर से इरान ने लिबनान के समर्थन की बात की है इरान के संसत के अध्यक्ष मुहमद बागेर बेरूत में हैं और इस्राइली हवाई हमलों से बचे खंड हरूं का दौरा कर रहे हैं बेरूत की बरबादी की तस्वीरे इरान के संसत के अध्यक्ष मुहमद बागेर गालिबफ ने भी महसूस की इरान दौरे पर पहुंचे गालिबफ ने बेरूत में उस जगा का दौरा किया जहां नसरल्ला मारा गया बारूदी खंडर के धेर को देख इरान के पूर्फ सेनने कमांडर गालिबफ का खून खौल गया गालिबफ ने नसरल्ला की मौत की जगा से ऐलान किया है कि सुप्रीम लीडर खामनेई ने इसराइल की तबाही तक हिजबुल्ला का युद्ध में साथ देने का एलान किया है अपने बाशन के बाद गालिबफ ने लिबनान के कार्रवाहक पुर्धान मंतरी नजीब मिकाती से मुलाकात की है इस बैठक के बाद हिजबुल्ला के मीडिया ऑफिसर हर्ज मौहमद अफीफ ने नेतनियाहु को डारेक्ट थमकी दी है इस्बुल्ला और इरान की धंकियां एक तरफ है और दूसरी तरफ है इसराइल का नेक्स्ट अक्शन इसराइल ने साइबर अटेक की थ्रिलर अक्शन से तेहरान की टेंशन बढ़ा दिये इसराइल का साइबर हमला शुरू हो चुका है जो की हर गुजरते दिन बड़ा और विस्पोटक होता जाएगा इरान के साइबर स्पेस के पूर्फ सचिप फिरोजबादी ने इरान इंटरनाशनल के हवाले से दावा किया है कि इरान पर बहुत बड़ा साइबर हमला हुआ है साइबर अटैक के दाइरे में इरान हकूमत का हर महकमा आया है यहां तक कि इरान के न्यूकलिर साइट को भी साइबर अटैक से निशाना बनाये गया है साइबर अटैक की जद में एरान के बंदरगा, ट्रांसपोर्ट, हिंदन सप्लाई सिस्टम तक आए हैं साइबर अटैक का असर तहरान से लेकर एरान के सभी बड़े शहरों में दिखाई देने लगा है साइबर अटैक के बाद इरान के सभी सीक्रेट उडा लिये गए है मतलब ये कि इरान के हतियारों का रिमोट कंट्रूल अब तेलवीब में है जिसे जब चाहे इसराइल दबाएगा और इरान को दहलाएगा हाइटेक लडाई में इसराइल की साइबर आरमी बेजोड मानी जाती है जो जब चाहेगी तेहरान को कबाल खाने में बदलने का दम रखती है तकनीक के दम से जीते जाते हैं इरान को भी ये पता है इसलिए साइबर अटैक के बाद इरान ने बड़े फैसले देने शुरू कर दिये हैं इरान के उड्यन मंत्राले ने मुबाइल के लावा किसी भी इलेक्ट्रोनिक डिवाइस पर बैन लगा दिया है यानि प्लेन में पेजर और वाकी टॉकी जैसे इलेक्ट्रोनिक उपकरोनों पर पूरी तरह पाबंदी लगा दी गई है इस बुल्ला के पेजर और वाकी टॉकी को तेलवीब में बैट कर बम बना कर उड़ाने का नमूना इसराइल पहले ही दिखा चुपा है इसके बाद इरान के साइबर वर्ल्ड में सेंदमारी ने नेतन याहू की पावर को डबल कर दिया है इरान के सभी हत्यारों को हैक कर इसराइल इरान से बदला लेना शुरू कर सकता है इसराइल के हाथ अगर इरान की मिसाइल सिस्टम की चाबी होगी तो अंदाजा लगाना मुश्किल नहीं कि युद्ध का नतीजा क्या होगा इसराइल से मिले जटके के बाद अमेरिका ने भी इरान पर करारा प्रहार किया है अमेरिका ने इरान पेट्रोलियम कारुबार से जुड़े 6 संस्थाओं पर प्रतिबंद लगाया है अमेरिका ने इरान के 6 जहाजों को ब्लॉक्ट प्रॉपटी के रूप में पहचान भी की है इरान की 10 वित्ते संस्थाओं पर अमेरिका ने बैन लगाया है इनके 17 जहाज के कारोबार भी ठप कर दिये गए है इरान पर मैक्सिमम प्रेशर बना हुआ है इसराइल कभी भी एक अक्तूबर का बदला लेना शुरू कर सकता है अमेरिका इसी ताक में बैठा है कि इसराइल इरान को दहलाए और फिर सूपर पावर शिया आर्क पर अपना टोटल कंट्रोल जमा ले लेकिन इरान भी जुकने को तैयार नहीं इसराइल मीडिया रिपोर्ट्स में दावा किया गया है कि इरान अपनी सेना लेबनान में उतार सकता है मुहम्मद बागेर गालिबफ की बेरूत विजिट को इसी वार प्लान का सिगनल बताया जा रहा है लेबनान में इरान के आने भर की देर है फिर आरपार का युद्ध शुरू होगा जिसमें सभी लिमिट क्रॉस होनी तैय है लेबनान